आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में बोल रहा है give two properties and two usages of X-rays. देखिए गाइज, हमें इस क्वेश्चन में एक्सरे की टू प्रॉपर्टीज और दो यूजेज बताने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ की, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ की बात कर, सबसे पहले कर लेते हैं। तो एक्सरे की जो दो प्रॉपर्टी होती है गाइज, उसमें पहले जो हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं उसमें X-rays जो होती हैं उनकी वेवलेंथ बहुत ही छोटी होती है, ठीक है। इसका मतलब X-rays have, X-rays have small wavelength, ठीक है। पहले इनकी प्रॉपर्टी क्या है, X-rays have small wavelength, okay. इनकी वेवलेंथ क्या होती है, बहुत ही छोटी होती है। सेकंड इनकी प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि इनकी वेवलेंथ जो होती है वो बहुत छोटी होती है, ठीक है। और वेवलेंथ छोटी होती है तो वेवलेंथ छोटी होने की वजह से जो इनकी एनर्जी ई होती है, ई को हम लोग लिखते हैं एच सी बाई लैम्डा, ठीक है। तो लैम्डा की वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होगी, एनर्जी जो होगी वो इतनी ही ज़्यादा होगी, ठीक है। तो एनर्जी जो होती है ड्यू टू हाई एनर्जी, ठीक है, देखिए due to high energy, due to high energy, इनकी एनर्जी क्योंकि बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ हमने देखा अभी, और क्यों ज़्यादा होती है ये भी हमने बात किया, क्योंकि लैम्डा कम होता है और डिनोमिनेटर कम होगा तो ई की वैल्यू बढ़ेगी, ठीक है। Due to high energy high voltage is required, ठीक है, high voltage is required to produce it, ठीक है, high voltage is required to produce it, ठीक है। क्योंकि इनकी एनर्जी जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है, इसलिए इन्हें प्रोड्यूस करने के लिए हमें हाई वोल्टेज की ज़रूरत होती है, ठीक है गाइस। तो ये जो होती हैं दो इनके प्रॉपर्टीज होती हैं, यहाँ पे दो नहीं एक्चुअली गाइस हमने तीन प्रॉपर्टी पढ़ ली है। पहले इनकी स्मॉल वेवलेंथ होती है, दूसरी हाई एनर्जी होती है स्मॉल वेवलेंथ की वजह से, और तीसरी इन्हें प्रोड्यूस करने के लिए हाई वोल्टेज रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। देखिए अब बात करते हैं यूजेज ऑफ X-rays के बारे में, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यूजेज, ओके। यूजेज क्या है एक्सरे के। तो एक्सरे के अगर यूजेज के बारे में बात करेगा तो मेनली जो इसके यूज होते हैं वो मेडिकल साइंस में होते हैं, ठीक है। मेडिकल साइंस में, मेडिकल साइंस में इसके फर्स्ट यूज क्या है, मेडिकल साइंस में इनके यूजेज होते हैं किस लिए, बोन एक्सरे के लिए, bone x-ray, bone x-ray, okay, bone x-ray या फिर टीथ एक्सरे, ठीक है, टीथ एक्सरे, ठीक है, या फिर और भी कई सारे कई टाइप के कैंसर्स में इन्हें यूज़ लिया जाता है, ठीक है।
सेकंड इनका क्या यूज है गाइस, सेकंड इनका यूज लिया जाता है सिक्योरिटी पर्पज में, ठीक है। सेकंड इनका जो यूज है सिक्योरिटी पर्पज में, इनको यूज किया जाता है सिक्योरिटी पर्पज के लिए, जो हमारे एयरपोर्ट वगैरह पे या फिर जो आ, हमारे जो काफ़ी जो सिक्योर जगह होती हैं जहाँ पे आ, हमें वेपन्स ले जाना अलाउ नहीं होता है, वहाँ पे सिक्योरिटी चेकअप के लिए हम लोग एक्सरे को यूज़ करते हैं, ठीक है गाइज। तो ये जो है इनके दो यूजेज और दो यहाँ पे प्रॉपर्टीज ऑफ एक्सरे के बारे में हमने जाना है। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।